Sone ke bad aatma कहां जाती है? क्या कहते हैं पुराण और मनोवैज्ञानिक? क्या आत्मा शरीर को छोड़कर कर विचरण करने चली जाती है? क्या करती है आत्मा? क्या है aatma ka rahasya? कई लोग इस सवाल का जवाब जानने के लिए इच्छुक रहते हैं। उलझने को कई सवाल हैं जिनके जवाब मिल पाना काफी कठिन है। कई बार सोने के बाद हमारी आत्मा परमात्मा से मिलकर आ जाती है। इसी कड़ी में आज हम एक रहस्य पर से पर्दा उठाएंगे। आज का सवाल है कि सोने के बाद आत्मा कहाँ जाती है? सोने के बाद आत्मा क्या घूमने के लिए जाती है? अगर कोई बांध ले आत्मा को तो क्या होगा? क्या वह मनुष्य मर जाएगा? क्यों स्वप्न में विचित्र रहस्य देखते हैं? कभी डर कर भागते हैं तो कभी अच्छा स्वादिष्ट भोजन करते हैं, परंतु सपने में पेट नहीं भरता है। कभी पानी पीते हैं परंतु प्यास नहीं बुझती है। इस सवाल का जवाब हर इंसान को जानना बेहद ही जरूरी है। सभी श्रोताओं से अनुरोध है, यदि आप भगवान श्री राम के भक्त हैं तो कमेंट में जरूर जय श्री राम लिखें। यह पवित्र नाम मंगलकारी है। कुछ भौतिकतावादी लोग इस वीडियो को स्वीकार नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनको लगता है कि यह सब पाखंड है। असल में पाखंड जैसा कुछ होता नहीं है। आत्मा कोई पाखंड नहीं है। आत्मा एक जीव है जो कभी नहीं मरता है। आत्मा ईश्वर का अंश है, अजर अमर है। कुछ पत्रिकाएं आपको यह बता सकती है कि आत्मा नहीं होती है, परंतु सपने तो सभी देखते हैं। फिर पाखंड कैसे हुआ? ऐसा कोई मनुष्य नहीं है जिसने सपने न देखे हों। लेकिन अब तो विदेशी वैज्ञानिक भी आत्मा को सिद्ध कर चुके हैं। सपनों का मनोविज्ञान शुरू से ही मनुष्य के लिए कौतूहल का विषय रहा है। दार्शनिक, वैज्ञानिक और मनोचिकित्सकों ने अपने अपने ढंग से इसकी व्याख्या की है। श्रोताओं, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि जब हम सब गहरी नींद में होते हैं तो हम सब स्वप्न देखते हैं। सपना आज भी शोध का रोचक विषय बना हुआ है। हालांकि स्वप्न शास्त्र बहुत कुछ कहता है, पर वैज्ञानिक आज भी उलझा हुआ है। उसे अचेतन मन की भाषा मानते हुए भी अभी तक कोई निश्चित मत नहीं बन पाया है। हजारों साल पहले यूनान में स्वप्नों पर शोध किया गया था। एक प्रसिद्ध दार्शनिक हिपोक्रेटस एक दिन एक लोहार की दुकान पर बैठा हुआ था। लोहार अपना काम कर रहा था। हिपोक्रेटस देखता है कि एक पास में बैठा व्यक्ति सोने की स्थिति में आ गया है। हिपोक्रेटस उसे ध्यान से देखने लगा तो उसकी नासिका से एक दीप्ति निकली और बाहर आकर इधर-उधर घूमने लगी। दार्शनिक उसे गौर से देख रहा था। वह एक सूक्ष्म कीट के समान दिखाई दे रहा है। वह कीट उस लोहार के जल कुंड जिसमें वह गर्म लोहे को ठंडा करता है, उसके चारों ओर घूमने लगा।
दार्शनिक उस पर अपनी निगाहें जमा कर देख रहा था। वह दीप्तिमान कीट आगे बढ़ा और दीवार में बने एक छिद्र में प्रवेश कर गया। दार्शनिक यह सब कुछ देख रहा था। कुछ समय बाद उस सोने वाले व्यक्ति की नींद खुली, वह जागा और उस लोहार को देखे गए स्वप्न को सुनाने लगा। लोहार से बोला, मैं सो रहा था तो आज बहुत अजीब सपना देखा। लोहार बोला, क्या देखा था? तो वह व्यक्ति बोला, मैंने अभी तुम्हारी दुकान पर सोते समय मैं एक ऐसे स्थान पर चला गया जहां एक तालाब पानी से भरा हुआ था। दार्शनिक उसकी बात सुन रहा था। दार्शनिक सोचने लगा, यह तालाब निश्चित ही इस लोहार का जलकुंड है। वह व्यक्ति आगे कहने लगा, मैं उस तालाब की बगल में बने एक विशाल टूटे फूटे घर में चला गया। वहां देखा कि सोने का खजाना भरा हुआ है। उस सोने को देखकर मैं खुश हो रहा था कि तेरी आवाज से मेरी नींद खुल गई। दार्शनिक ने उस व्यक्ति की बात सुनी तो दार्शनिक को समझ में आ गया, क्योंकि उसने उसके दीप्तिमान जीव को घूमते देखा था। सो दार्शनिक ने लोहार से उस जगह को खरीद लिया और जब उस जगह की खुदाई की तो वहां सोने के सिक्कों का खजाना मिला। तो दार्शनिक ने अपने शोध का निष्कर्ष निकाला और बताया कि नींद के बाद आत्मा शरीर से निकलकर यहां वहां घूमती है। उस स्थिति में वह जो देखती या सुनती है वही स्वप्न है। प्लेटो ने अपनी पुस्तक में स्वप्नों को दैहिक एवं मानसिक लक्षणों की अभिव्यक्ति के रूप में बताया है। अरस्तु ने लिखा है कि मनुष्य ही नहीं, भेड़, बकरियां, गाय, कुत्ते और घोड़े आदि भी सपने देखते हैं। तो आइए जानते हैं सोने के बाद आत्मा कहाँ जाती है। आप देख रहे यूट्यूब चैनल अद्भुत कहानी स्टार। आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं और अनुरोध करता हूं कि कृपया हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिए। हमारे मन में बहुत सारे सवाल उठते रहते हैं, उन्हीं में एक सवाल ये है कि सोने के बाद आत्मा कहाँ जाती है। आज विस्तार से जानते हैं, बने रहें वीडियो के अंत तक। जब हम रात में सोते हैं तो उस समय आत्मा का क्या होता है? क्या वह शरीर में रहती है या फिर कहीं चली जाती है? और भी ऐसे कई सारे सवाल होते हैं जिनका जवाब इंसान जानना चाहता है, क्योंकि हर कोई चाहता है वह अपने बारे में सब कुछ जाने। और जब आत्मा की बात आती है तो लोग इसके प्रति ज्यादा जिज्ञासु हो जाते हैं। वह जानना चाहते हैं कि आखिर हम इसके बारे में कैसे जान सकते हैं। गरुड़ पुराण के अनुसार आत्मा के बहुत से रहस्य उजागर होते हैं। बहुत सारे लोग तो ऐसे होते हैं जो साधु संत की मदद लेते हैं और उनसे जाकर इस बारे में बात करते हैं।
गरुड़ पुराण के अनुसार आत्मा की गति और उसके किसी लोक में पहुंचने का वर्णन अलग-अलग मिलता है। हम पौराणिक मत को जानेंगे, लेकिन पहले संक्षिप्त में वैदिक मत भी जान लेते हैं, जो कि गति के संदर्भ में है। क्या हमारी आत्मा शरीर में ही रहती है या हमारी आत्मा मानव शरीर से अलग हो जाती है? जो व्यक्ति बहुत ज्यादा थक हार कर सो जाता है तो उस समय उसे बहुत ही अजीब अजीब चीजें दिखाई देती हैं और कभी-कभार तो वह परमात्मा से मिलने पहुंच जाता है। तब हमें ऐसा प्रतीत होता है कि हमारी मृत्यु हो चुकी है और हम भगवान के पास आ गए हैं। हम उन्हें साक्षात देखते हैं, जिससे हमें काफी सुकून महसूस होता है और वहां से आने का मन नहीं करता है, क्योंकि सोने के बाद हमारा शरीर बिल्कुल मृत की तरह हो जाता है और कई बार तो इंसान को जगाने पर भी वह नहीं जागता है, क्योंकि उस समय उसकी आत्मा बहुत दूर जा चुकी होती है, जिस वजह से इंसान काफी देर में जाग पाता है। आप लोगों ने भी कभी-कभार ऐसा महसूस किया होगा कि आपने अपने सपने में अपने इष्ट देवता को देखा है, आपने उनसे बातें की हों या फिर आपने अपनी परेशानियों को उनको बताया है। वह आपको दर्शन दे रहे हैं और आप उन्हें देख रहे हैं। कई सारी ऐसी और प्रक्रिया होती है जो आपके लिए बहुत ही अनमोल होती है और बहुत ही शुभ होती है। आप ये सोचते हो कि आप अब यहीं रहे और बस इन्हीं को देखते रहे, पर यह सब आपकी आत्मा कर रही होती है। जिस दिन आप यह सपने देखते हैं, यानी कि आपकी आत्मा परमात्मा लेकिन छद्म संसार में मिलती है। ये छद्म संसार क्या है, आगे वीडियो में जानेंगे। उस दिन आपका तन मन पूरी तरह से शुद्ध होता है। मित्रों, सोने के बाद भी आत्मा अचेतन मन से जुड़ जाती है, यह मनोवैज्ञानिक कहते हैं। इसलिए सोने को एक दूसरी मौत का नाम दिया गया है। सोने के बाद आपकी आत्मा भविष्य के अंदर जा सकती है। कभी-कभी आपकी जीवात्मा आपका भविष्य भी देख लेती है। विद्वानों, जैसा कि हमने आपको बताया, सोने के बाद आपका अचेतन मन आत्मा के साथ जुड़ जाता है। जब हम निर्गुण की बात करते हैं तो वह आत्मा ही होती है। जब हम सो जाते हैं तो हमारा अचेतन मन आत्मा से जुड़कर क्रियाशील हो जाता है और उसके बाद हम सपनों के अंदर चलते हैं। इस तरह से देखकर हमें लगता है कि सोने के बाद हमारी आत्मा कहीं जा रही है। खैर, आपको पता होना चाहिए, यह स्वप्न विज्ञान से संबंधित गहन विषय है। इसका उत्तर बहुत विस्तृत है। आप इतना समझ लीजिए कि आत्मा कभी सोती नहीं है, हमेशा क्रियाशील रहती है जब तक वह शरीर में है। वेद पुराण ऐसा कहते हैं कि मृत्यु के पश्चात अनंत आकाश में विलीन हो जाती है। वैसे तो इसका प्रमाणिक जवाब तो किसी के पास नहीं है, पर गरुड़ पुराण से आत्मा के बारे में पता चला कि आत्मा मस्तिष्क में सुई की नोक के बराबर एक सफेद रंग का चमकता एक बिंदु है जो शरीर में हर जगह घूम घूम कर चेतना को बनाए रखती है और शरीर का सबसे शक्तिशाली अवयव है। यदि आप सोच रहे हैं कि सोने के बाद आपकी आत्मा कहीं पर जाती है तो आप गलत सोच रहे हैं। असल में आत्मा हर जगह पर सुलभ है, मतलब हर जगह पर उपलब्ध, लेकिन आपकी आत्मा कुछ कर्म के ढांचे के अंदर बंद हो जाने की वजह से आपको यह लगता है कि आप एक अलग इकाई हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। यदि आप उस कर्म के ढांचे को हटा देते हैं तो आपकी आत्मा या मेरी आत्मा जैसी कोई चीज नहीं होती है। इसका मतलब यह है कि सोने के बाद आपकी आत्मा कहीं नहीं जाती है, उसे कहीं पर जाने की जरूरत नहीं होती है। वह तो दीप्तिमान है और प्रकाशमान है, लेकिन आपका मन गति करता है। इसी गति को हम अपनी आत्मा की गति मानते हैं। सपने में हम वर्तमान को देख सकते हैं। विद्वानों, सपने में तीसरी स्थिति यह होती है कि हम वर्तमान को हो भी देख सकते हैं, जो वर्तमान में घटित होता और हम उसे सपने के रूप में देख रहे होते हैं। इस तरह के सपने हमें यह बताते हैं कि कहां पर क्या हो रहा है। अभी मूल प्रश्न का जवाब नहीं मिला है कि आत्मा सोने के बाद कहां जाती है। इस प्रकार के सपनों के किसी के पास तो कोई प्रमाण नहीं है, लेकिन एक घटना का उल्लेख करना चाहूंगा। एक स्वप्न विज्ञान डॉक्टर अरुण कुमार लिखते हैं कि एक बार जब वे सो रहे थे तो उन्होंने देखा कि एक सज्जन जी उसके पास आए हैं और बोल रहे हैं कि मैं तो जा रहा हूं, तुम बच्चों का ध्यान रखना। उसके बाद अचानक से लेखक की आंख खुलती है तो समय देखते हैं, यह रात का तीन बजे का समय है। उन्हें समझ नहीं आता है कि यह सब कैसे हो गया और सज्जन जी का यहां पर आने का क्या मतलब है। लेकिन जब सुबह होती है तो पता चलता है कि सज्जन जी तो रात को एक बजे ही मर चुके थे। सपने में हम वर्तमान को देख सकते हैं। दोस्तों, यह सज्जन जी की जीवात्मा थी। भले ही लेखक का चेतन मन नहीं जागा था, लेकिन अचेतन मन जागा हुआ रहता है और यही वजह थी कि उन्होंने इसको एक सपने के रूप में देखा। जीवात्मा अचेतन मन से आसानी से संपर्क कर सकती है, लेकिन चेतन मन से संपर्क करना उसके लिए इतना आसान नहीं होता है। इसीलिए तो देवता और दूसरी आत्माएं सपने के माध्यम से कुछ कहती है। चेतन मन की अपनी सीमा होती है और अचेतन मन की अपनी सीमा नहीं होती है। इसमें एक भौतिक होता है तो दूसरा सूक्ष्म होता है। पुराणों के अनुसार सोने के बाद आप भूतकाल देख सकते हैं। आपको बता दें कि आत्मा एक सहयोगी है, यह मात्र सहयोग कर सकती है। इसके कारण संभव है सोने के बाद दूसरी संभावना यह है कि आपका अचेतन मन भूतकाल को देख सकता है। यहां पर हम भूतकाल की चर्चा कई उदाहरणों से देखेंगे। भूतकाल का मतलब होता है कि जो घटित हो चुका है और उसके अंश आपके अंदर मौजूद हैं, लेकिन चेतन मन उन तक पहुंच नहीं सकता है। लेकिन अचेतन मन के लिए इन चीजों तक पहुंचना आसान होता है। जब हम संचित सूचनाओं की बात करते हैं तो उन सूचनाओं की बात करते हैं जो आपने अपने अनेक जन्मों के अंदर संचित की है। वे अभी भी मौजूद हैं, लेकिन आप उन तक पहुंच नहीं पा रहे हैं। जब आप सपने के अंदर होते हैं तो आपका अचेतन मन उन सूचनाओं को आपको सपने के रूप में दिखाता है जो पहले ही हो चुका है।
दोस्तों, इसी का तो परिणाम होता है कि हम कई बार ऐसी चीजों के सपने देखते हैं जिनके बारे में हम इस जीवन के अंदर कुछ जानते भी नहीं हैं, कहीं देखी भी नहीं होती हैं। वैसे सपने में भी हम देख सकते हैं। कई लोगों के साथ ऐसा होता है। एक स्वप्न शोधकर्ता महिला को सपने में एक ऐसा मंदिर दिखाई देता था जो उसने कभी देखा ही नहीं था। उसके बाद जब उस महिला ने उस मंदिर को खोजने का प्रयास किया तो वह मंदिर उसे सचमुच मिल ही गया था। उसके बाद महिला को पता चला कि यह उसके पूर्व जन्म का स्थान था, इसीलिए उसे बार बार इस मंदिर के सपने आते थे। इसका यही मतलब था कि सपने के अंदर अचेतन मन उसे यह सूचना दिखाने की कोशिश कर रहा था, शायद यह जागरूक करने के लिए था। इसी सिलसिले के अंदर आइए हम जानते हैं कि किस प्रकार से हमारा अचेतन मन पूर्व जन्म की घटनाओं के अंदर पहुंच जाता है। मैं बहुत दिनों से यह जानने की फिराक में था कि पूर्व जन्म का रहस्य क्या है। उसी के चक्कर में एक परम तपस्वी संत के पास पहुंच गया और उस संत महाराज ने मुझे स्वप्न के बारे में और पूर्व जन्म देखने के बारे में बताया था। उसके बाद मुझे अपने प्रश्न का हल निकालने का एक तरीका मिला। मैंने उस संत की बताई विधि का उपयोग सोते समय किया था और मैंने सोते समय इस प्रश्न को बार बार अपने अचेतन मन से याद करना शुरू कर दिया और ऐसा रोज सोने से पहले करता था। लगभग पंद्रह दिन तक लगातार करने के बाद मुझे एक सपना आया जिसके अंदर मैंने देखा कि मैं एक मंदिर में बैठा हुआ तपस्या कर रहा हूं। मेरे बहुत शिष्य हैं। हालांकि मैं यह नहीं देख पाया कि उस जन्म में मैं कौन से मंदिर का सेवक था। इस वीडियो के अंदर हमने यह जाना कि सोने के बाद हमारी आत्मा के साथ क्या होता है। असल में हमारा चेतन मन ही सोता है। यदि हमारे प्राचीन ग्रंथों और पुराणों की माने तो स्वप्न देखने का कारण बड़ा रोचक बताया है। हर प्राणी के शरीर में एक छद्म संसार होता है जिसे तत्वज्ञानी या योगेश्वर ही जान सकते हैं। उसके लिए मनुष्य को अनेक योग क्रियाओं द्वारा विशेष प्रकार की नाड़ियों को जागृत करना पड़ता है। जब योग क्रिया से नाड़ी जागृत हो जाती है तो प्राणी का चेतन मन और चेतना अवस्था में ही भूत, भविष्य और वर्तमान का ज्ञाता हो जाता है और उसे त्रिकालदर्शी कहते हैं, जो बहुत कठोर साधना से संभव है। परंतु जब कोई साधारण प्राणी नींद की अवस्था में आता है तो उसकी आत्मा छद्म संसार में विचरण करने के लिए चली जाती है। वह छद्म संसार प्राणी के शरीर के अंदर ही रहता है। भगवान श्री कृष्ण ने इसी का उपयोग करके अपनी माता को अपने मुख के अंदर तीनों लोक चौदह भवनों के दर्शन कराए थे। भगवान श्री कृष्ण स्वयं परब्रह्म परमेश्वर थे एवं समस्त विद्याओं के जनक थे, तो श्री कृष्ण ने छद्म संसार के दर्शन माता यशोदा को कराए थे। ऐसा छद्म संसार हर प्राणी के शरीर में होता है।
तो कोई भी प्राणी सोता ही तब है जब उसकी चेतन आत्मा छद्म संसार में चली जाती है और इस स्थिति को निद्रावस्था कहा जाता है। मनुष्य की जीव आत्मा उस छद्म संसार में जो कुछ देखती है उसे स्वप्न कहते हैं। वास्तव में आत्म शरीर को छोड़कर नहीं जाती है, वह अपने शरीर के अंदर ही छद्म संसार में ही भ्रमण करती है। छद्म संसार में सभी प्राणियों की आत्मा विचरण करती है, तो उसी समय आपका किसी न किसी से मिलन होता है। एक बार काकभुशुंडी आर्षि भगवान राम के मुख मार्ग से उनके उदर में प्रवेश कर गए और छद्म संसार में पहुंच गए थे और भगवान के उदर में ही अनेक लोकों का भ्रमण किया था। रामायण में तुलसीदास जी ने उसका वर्णन किया है। उदर मांझ में अंडज राया, देखे बहु ब्रह्मांड निकाया, कोटिन चतुरानन गौरीशा, अग्नित उड़गन रवि रजनीसा। काग भुशुंडी जी कहते हैं कि मैंने भगवान श्री राम के उदर में अनोखा दृश्य देखा जो पहले कभी देखा नहीं था, कभी सुना नहीं था और मेरे विचारों में भी नहीं था। तो वही छदम संसार मनुष्य के अंदर भी विद्यमान है और सपनों में उसी छदम संसार में हम अनेक कौतूहल देखते हैं। तो सोते समय आत्मा शरीर के छदम संसार में चली जाती है। विद्वान श्रोताओं, यदि हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। इसी के साथ यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। जय श्री राम।